यहाँ पर जगह जगह ये कीड़े मिल रहे हैं, बहुत ही लंबे लंबे, पर गाइस इनसे बचना पड़ रहा है हमें। आप देख सकते हैं ब्लॉग में इतने बड़े बड़े कीड़े हैं, हम बच के चल रहे हैं फिर भी। गाइस आप देख सकते हैं। So hi to family, welcome to my new vlog। और गाइस कैसे हैं आप लोग? यही ख्वाहिश करता हूँ अच्छे होंगे आप लोग। सो गाइस शुरू करते हैं आज का व्लॉग। गाइस आज के व्लॉग में कुछ ऐसा है, आज जा रहे हैं हम हस्तिनापुर की पावन धरती पर, आपको दिखाने वाले हैं वहाँ की सबसे ऐतिहासिक जगह गाइस, जो कि वहाँ पर खेड़ा पलटा था पूरा। और गाइस वहाँ पर अब वो आता हूँ मैं वो पूरी जगह। सो गाइस मेरे साथ व्लॉग में बने रहना, चलते हैं हस्तिनापुर की तरफ। सो गाइस मिलते हैं आपको हस्तिनापुर। ओके गाइस, तो सो गाइस फाइनली आ चुके हैं हम हस्तिनापुर। और गाइस यहाँ के हम आ चुके हैं पांडेश्वर मंदिर पर और आपको दिखाते हैं हम यहाँ पर। गाइस ये है यहाँ पे ऊपर मंदिर है और गाइस वहाँ पर हैं टीले, जो कि वहाँ पर खुदाई चल रही है। आपको दिखाते हैं हम वो जगह जहाँ पर खुदाई चल रही है और आपको दिखाते हैं वहाँ पर क्या है, क्या क्या चीज़ निकली है और क्या जहाँ पर खुदाई चल रही है वहाँ पर क्या मिला है। सो गाइस हम आ चुके हैं यहाँ पर, आप मेरे बैक साइड देख रहे होंगे। गाइस ये है सबसे नीचे का टेम्पल, जो कि हम इस वाले मार्ग से आए थे, आपने ब्लॉग में देखा होगा, ये टेम्पल है। सो गाइस जैसे कि हम आ चुके हैं हस्तिनापुर की पावन धरती पर। और गाइस सबसे पहले आए थे हम, यहाँ से शुरुआत है, जो कि ऊपर हैं टीले, आप ब्लॉग में देख रहे होंगे ऊपर टीले हैं। और ये है मंदिर, पांडेश्वर मंदिर है। और गाइस ये आप पेड़ देख रहे होंगे, गाइस ये जो पेड़ है इसके ऊपर ये है 5000 साल पुराना। और गाइस हम आपको लेके चलेंगे ऊपर जहाँ पर खुदाई चल रही है। फिलहाल वो पब्लिक के लिए खुल चुका है, हम आपको ले दिखाते हैं ब्लॉग में। और गाइस यहाँ से करते हैं हम शुरुआत। अब इनका लेगा।
ये गंगापुत्र, यहाँ पे मन्नतें पूरी होती, लोग यहाँ पे भंडारे करते हैं।
अच्छा।
पहले गंगा यहीं बहती थी, अब गंगा 12 किलोमीटर दूर पर चली गई है। जो गंगापुत्र पिता में भीषम पूजा करते थे, वो कुआं है जिसमें पांडव नहाते थे, उसमें 72 रोग की बीमारी खत्म हो जाती है।
अभी क्या है वो कुआ?
उसके पीछे सुरंग है जिसमें निकल के गए थे। उसमें ये टीला है जो बलराम ने हल्की नोक से पलट दिया था।
सो गाइस जैसे कि अंकल ने ब्लॉग में बताया इस मंदिर का भी इतिहास, और गाइस आपको दिखाएंगे इसके जो मंदिर है पांडेश्वर मंदिर, इसके अंदर एक कुआं है जो कि भैया क्या है इसमें 72 बीमारी इससे खत्म हो जाती है शरीर की, निरोगी हो जाता है इंसान।
क्यों कुआं का है? 72 बीमारी खत्म हो जाती है।
और गाइज आपको हम टीले पर भी लेके चलेंगे। तो गाइज फाइनली हम आ चुके हैं पांडेश्वर मंदिर पर जो कि नीचे ही है, और गाइज टीले हैं ऊपर। सबसे पहले हम दिखाने वाले हैं यहाँ का बहुत ही ऐतिहासिक कुआं जिससे 56 बीमारी बिल्कुल इंसान निरोगी हो जाता है अगर उसका एक बार उससे नहा ले। तो गाइस वो है अंदर मंदिर के, तो पांडवेश्वर मंदिर के अंदर चलते हैं, आपको दिखाते हैं ब्लॉग में कुआं। ये लिए मोरा पास से वाली मूर्ति ये वाली आराम से लेकर अब कटर मंदिर पर सबसे पहले, और हम आ चुके हैं यहाँ के एक जो कि अंदर है कुआं। गाइस ये 5000 साल पुराना कुआं है और इससे सारी बीमारी इंसान की खत्म हो जाती है अगर इससे गाइस इसका पानी अगर पी भी ले या नहा ले। तो गाइस हम आपको दिखाते हैं ये पूरा कुआं, आप देख रहे होंगे मेरे बैक में पूरा कुआं है गाइस ये, हम आपको दिखाते हैं अंदर से। गाइस आप देख सकते हैं ये है कुआं, बहुत ही गहरा है गाइस ये, इसकी आज तक कोई इसकी गहराई नहीं नाप पाया है इस कुएं की। और गाइस पानी मुझे बहुत ही साफ लग रहा है, इसमें आप देख सकते हैं हमारा फेस भी दिख रहा है, कितना साफ पानी है गाइस इसका। और इस कुएं की गहराई कोई नहीं नाप पाया गाइस आज तक। और इसका पानी जो भी नहा ले या पी ले सो गाइस निरोगी हो जाता है। इस कुएं के बारे में यही कहा जाता है गाइस, मैंने सुना है। सो गाइस आपको हम दिखा रहे हैं वाला कुआं, हम आपको आगे लेके चलेंगे हम टीलों पर, जहाँ पे गाइस फोन की भी हम छींटे कर देते हैं थोड़ा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर बंदर ऐसे ही घूमते रहते हैं। सो गाइस हमने इसका पवित्र जल जिससे हमने हाथ भी धोए और छींटे लिए गाइस। अब आपको लेके चलेंगे हम टीले पर, आपको दिखाते हैं मेन चीज।
गाइस हम आ चुके हैं स्टेट से ऊपर, जो यहाँ पर भी एक मंदिर है माता रानी का। और आप देख रहे होंगे पूरा ये जंगल है गाइस, जो कि खेड़ा पलटा था और गाइस ये पूरा जंगल बन गया। आप देख रहे होंगे सामने जो रास्ता जा रहा है गाइस, वो जा रहा है सीधा उस जगह की तरफ जहाँ पर हम आपको दिखाने वाले हैं, बहुत ही ऐतिहासिक जगह जहाँ पर अब खुदाई चल रही है। और गाइस वहाँ पर बहुत लोग आ रहे हैं देखने के लिए, वो पब्लिक के लिए खुल चुका है। हम आपको लेके चलेंगे सीधा रास्ते की तरफ। और गाइस हम जैसे कि यहाँ पर चल रहे हैं इस रास्ते की तरफ, यहाँ पर किसी औरत की आवाज आ रही है गाना गाने की। देखिए सुनते हैं। और गाइस देखिए सुनते हैं थोड़ा आवाज कान लगाकर। गाइस आ रही है, आ रही है आपको ब्लॉग में आई गाइस आवाज आ रही है उस वाले जंगल के एरिया से। गाइस इस जंगल के एरिया से आवाज आ रही है आगे से, पता नहीं किधर का एरिया है वो। हम आपको लेके चलते हैं आगे गाइस, थोड़ा डर सा भी लग रहा है गाइस अब तो, पर हम आपको लेके चलेंगे आगे। रास्ता देख रहे होंगे गाइस कितना खतरनाक रास्ता है, आप देखो ब्लॉग में। मैं दिखाऊंगा गाइस, आप देख सकते हैं ब्लॉग में जंगल, पूरा घना जंगल है। हम आपको लेके चल रहे हैं आगे की तरफ जहाँ पर वो ऐतिहासिक जगह है। गाइस आप देख सकते हैं कितने पुराने पेड़, पूरा जंगल है यहाँ पर। गाइस हम आपको दिखाने आए हैं यहाँ की ऐतिहासिक जगह, आपको लेके चलते हैं उस वाले प्लेस पर। गाइस जैसे कि आपको हमने ब्लॉग में दिखाया, हम लेके चल रहे हैं आपको आगे जहाँ पर कुआं है द्रौपदी का। और गाइस हम आपको दिखाने वाले हैं वो ऐतिहासिक जगह जहाँ पर खुदाई चल रही है फिलहाल। वो गाइस जगह मैंने भैया से पूछा, गाइस वो कह रहे हैं अभी भी बंद है सभी के लिए, वे अभी खुली नहीं है। पर गाइस हम आपको फिर भी दिखाएंगे, अपने रिस्क पर आपको दिखाएंगे हम वो वाली जगह। और गाइस आप देख सकते हैं ये क्या मिल गया ओके भैया आ जाओ। सो गाइस यहाँ पर अपने बहुत सारे भाई मिल चुके हैं जो कि वे भी यही प्लेस देखने के लिए आए हैं। आप देख सकते हैं ब्लॉग में ये पूरी जगह है।
जवान जी आ जाओ इधर,
कुएं के पास रुकेंगे, कुएं के पास है ना।
थोड़ा दूर इसको बचा के चलो।
हाँ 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 यार ये बहुत सारे यहाँ तो। लिए गाइस हमें यहाँ पर जगह जगह ये कीड़े मिल रहे हैं बहुत ही लंबे लंबे, और गाइस इनसे बचना पड़ रहा है हमें। आप देख सकते हैं ब्लॉग में इतने बड़े बड़े कीड़े हैं, हम बच के चल रहे हैं फिर भी। गाइस आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं यहाँ के द्रौपदी के कुएं पर, जो कि ऐतिहासिक जगह है बहुत ही ज़्यादा। आपको देख सकते हैं ब्लॉग में आप सामने की तरफ ऐसे ऐसे ले नीचे से करके फिर ऊपर लिए कुएं की तरफ, नीचे से रास्ता दिखा के ऊपर। सो गाइस आप देख सकते हैं ब्लॉग में हम आ चुके हैं यहाँ के द्रौपदी के कुएं पर, जो कि बहुत ही ऐतिहासिक प्लेस है। हम आपको अपने रिस्क पर दिखाने लाए हैं। गाइस पूरा घना जंगल है और अपने बहुत सारे भाई यहाँ पर आ चुके हैं जो कि यही कुआं देखने आए हैं। आप देख सकते हैं ब्लॉग में सभी भाई अपने आ चुके हैं जो कि यही कुआं देखने के लिए आए हैं खास, और आपको दिखाते हैं ब्लॉग में ये कुआं। सो गाइस जैसे कि भैया मना कर रहे थे हमें यहाँ जाने के लिए, पर हाँ गाइस भैया से रिक्वेस्ट करके हम जा रहे हैं इस जगह पर।
खुशामद करने के बाद में जो भैया राजी हुआ, जो खुशामद करनी पड़ी है, रिक्वेस्ट करनी पड़ी है, जब राजी हुआ भैया।
<laughs> सो गाइस भैया ने बताया जैसे कि यहाँ पर एक भैया हैं जो कि यहाँ की रखवाली करते हैं। हमने उनसे रिक्वेस्ट करी बहुत देर तक, हमें 15 मिनट हो चुकी है, और गाइस इन्होंने फाइनली ये मान चुके हैं। और गाइस हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ की सबसे ऐतिहासिक जगह, जहाँ पर गाइस अभी आप देख सकते हैं ब्लॉग में सोने का घड़ा भी मिला था। और हम आपको दिखाते हैं ब्लॉग में पूरी ये प्लेस। अब आगे के लिए ठीक है, जो चीज़ आए थे करना वो सक्सेसफुल हो गई है, क्योंकि वो।
सो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं हस्तिनापुर की सबसे ऐतिहासिक जगह, जहां पर गाइस अब चल रही है खुदाई। और गाइस यहाँ पर हम आपको इसलिए यहाँ पर वॉइस ओवर करना पड़ा क्योंकि यहाँ पर जाने से मना था और गाइस वीडियो बनाने से बिल्कुल मना था, पर हमने आपको फिर भी ये दिखा दिया है गाइस, इसलिए आपको आपने अपने रिस्क पर आए हैं हम यहाँ पर। और गाइस आपको दिखा रहे हैं यहाँ पर, जहाँ पर गाइस अभी फ़िलहाल में सोने की मुद्राएं, चांदी की मुद्राएं और सोने मिट्टी के बर्तन मिले थे बहुत ज़्यादा। और गाइस ये है पूरा जो अंदर किला बना हुआ है, पूरा अंदर से जो निकला है टीलों के नीचे से। और गाइस ये है पूरा जगह जहाँ पर खुदाई चली है। और गाइस अंदर कमरे मिले हैं और वहाँ पर कई ऐसे तत्व मिले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अनोखे हैं। और गाइस वे सब सो गाइस हम आपके लिए दिखा रहे हैं ये वाली जगह। सो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching, bye bye.
रुक जा मैं बताऊंगा। गाइस आप व्लॉग में देख सकते हैं हम यहाँ से जंगल के बीच में आ चुके हैं। और गाइस यहाँ पर एक छोटा सा मंदिर था, हम यहाँ पर रुके थे। और गाइस आप मेरे पीछे देख सकते हैं पूरा घना जंगल है। और गाइस ये मार्ग जा रहा है सीधा उसी जगह की तरफ जहाँ पर खुदाई चल रही है। और गाइस आगे द्रौपदी का कुआं भी है, हम आपको दिखाएंगे ब्लॉग में और आपको लेके चलते हैं आगे। आप देख सकते हैं पूरा जंगल। गाइस अभी यहाँ से एक आवाज भी आ रही थी, हमें थोड़ा डर लग रहा था, पर गाइस हम आप बहुत ज्यादा बंदर हैं गाइस, यहाँ पर बंदरों की पूरा सेना है। पर गाइस हम आपको अपने रिस्क पर लेके जा रहे हैं उस जगह को दिखाने के लिए। तो गाइस चलते हैं ब्लॉग में।